दोस्तों आपने बहुत सारी लोगों से बोलते हुए देखा होगा कि बैंक में पैसा रखना बेकार है, बैंक में हमें पैसा नहीं रखना चाहिए तो हम जैसे जो normal लोग होते हैं वो क्या सोचते हैं कि यह बैंक में पैसा रखेंगे तो हमें interest मिलेगा बैंक में पैसा रखेंगे तो पैसा safe रहेगा बैंक में पैसा रखेंगे तो जब मन होगा जब निकाल लेंगे लेकिन बोलो कुछ ना कुछ ऐसा रीजन होता होगा जिससे वो मनागरती है आप जितने भी इन्वेस्टर से पूँचोगे न कि बैंक में पैसा रखना सही है या नहीं तो वो क्लियर एक जबाब में आप आंसर मागोगे तो वो बोल देंगे नहीं बैंक में कभी भी पैसा नहीं रखना चाहिए बैंक में पैसा रखना गहाटे का सौधा है लेकिन इसके पीछे क्या इतिहास है क्या गड़ेत है जो कि आपको समझना चाहिए कि बैंक में पैसा र देखो, inflation होती है कि आजकल लगातार आपको पता है कि महगाई बढ़ते जा रही है और जो हमारा पैसा है उसकी बैलू कम होती जा रही है अब यह तो मैंने टेग्निकल लेंग पे जो मैं बोलती है, आपको कि महगाई तो बढ़ रही है पैसे की रेट कैसे कम हो सकती है, पैसे की रेट कम हो रही है और inflation rate होती है, वो इन रेट को identify करती है कि कितनी rate से महगाई दर बढ़ रही है अभी साढ़े पांच चल रही है, inflation rate अभी साढ़े पांच चल रही है एक example के थुरू आपको समझाता हूँ आज से कुछ टाइम पहले आपके पिताजी के पास 20 रुपए थे और उस टाइम पे आपके पिताजी 20 रुपए में 1 किलो कोई सामान खरीश सकते थे उदाहरण के लिए चीनी माल के चलते हैं कि आपके पिताजी उस टाइम पर 20 रुपए में एक किलो चीनी खरीज सकते थे आज से अगर 7-8 साल पहले देखें तो चीनी की रेट यही थी और अगर आपके पिताजी उन पैसों को रखे रहते हैं और उसके बाद आज जो करेंट डेट है आज की डेट में वो आपको पैसे देते हैं और बोलते हैं कि जाओ बेटा मार्केट से चीनी ले आओ तो आज चीनी की रेट है 40 पैसे कितने है 20 तो 20 रुपई की आपको आदा किलो चीनी मिलेगी लेकिन आपके पिताजी को उस टाइम पर उसी 20 रुपई से एक किलो चीनी मिल रही थी तो आपके पिताजी क्या कहेंगे कि देख ले बेटा हम अपने टाइम पर एक किलो चीनी दे सकते थे इससे लेकिन आप बस आदा किलो लाई तो ऐसा हुआ क्यों भाई अब हमें आदा किलो क्यों मिल रही है पहले तो 20 में एक किलो मिल रही थी यही होता है inflation मतलब महगाई दर बढ़ती जाती है और हमारे पैसे की बैलू वही की वही बनी रहती है यह दाउन चली जाती है महगाई तो हमेशा बढ़ती जाएगी उस टाइम पर चीनी 20 रुपे किलो चल रही थी तो चीनी तो बढ़ती गई लेकिन पैसा तो उतना ही रहा पैसा तो बढ़ा नहीं अब इसकी एक रेट होती है इंफलेशन रेट होती है इंफलेशन रेट चलिए साड़े 5% मतलब आपकी महगाई दर साड़े 5% बढ़ती जाती है अब बैंक इंट्रेस्ट कितना देता है तीन से लेके 5% 4% 5 तो सेविंग अकाउंट पर साइद कोई भी नहीं देता अब कोई 4% का इंट्रेस्ट दे रह होला है वो आंगे 105 या 105 का मिल जाएगा लेकिन अगर आप उस 100 रुपई को बैंक में डालोगी तो बैंक 3 रुपए से इसाब से ब्याज देगी तो रुपए 103 हो पाएंगी लेकिन उस प्रोडेक्ट की रेट उस टाइम पर 105 या साड़े 5 हो जाएगी क्योंकि साड़े 5 रे आपको बढ़ानी है तो तो आप सही हिसाब से चलते रहोगे लेकिन पैसे की रेट मेहंगाई दर से नीचे रहेगी तो फिर आपको फाइदा नहीं होगा वलकि लॉस होगा अब इसमें इंफलेशन में बहुत सारी लोगों को वेनिफिट भी होता है जैसे बिजनिसमेन होत लको कहें जबते रहे तो उसके बाद उसे 150,000,000 निकाल सकते हैं क्योंकि महंगाई वढ़ती जाती है अब इंवेस्ट कम किया रिटर्ण जादा मिल गया ऐसई इंवेस्टर का इंवेस्टर जो होती है वह पैसा कम लगाते हैं लेकिन फ्यूचर में उन्हें रिटर्ण ज्य फैस नहीं करते, या किसी प्रोडक्ड को खरीदने में नहीं में लगाते तो उस पैसे की रेट गट जाएंगी और सामान इसका वबढ़ जाएंगी लेकिन आज के टाइम पे हम उतनी ही चीनी खरीदने के लिए, एक किलो ही चीनी खरीदने के लिए 40 रुपई देती हैं, मतलब डबल पैसे देने पड़ती है, तो पैसे हमें ज़्यादा देने पड़ेंगे, सामान हमें उतना ही मिलेगा, अगर आपके पिता जी उस टाइम पे आदा सामान मिलेगा उसका, अगर उसको एक कहीना कहीं लगा दे हैं, कुछ सामान खरीदे हैं, किसी भी चीज खरीदने में, तो वो आज आके double हो जाएंगे, तो यह होता है inflation rate, इसलिए बोला जाता है, कि जो inflation rate हमेशा हाई होती है, आज के time पर 5.5 चल रही है, और bank से जो interest मि खरीदने में आप पैसा लगाओगे, तो अच्छा return मिल जाएगा आपको, महगा इदर, product के हिसाब से चलती है, जो सामान होता है, जो market में खरीदा और बेचा जाता है, उस सामान के हिसाब से महगा इदर चलती है, अगर आप invest करना चाहते हैं, तो अच्छी तरह से invest कर सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं, तो ये वीडियो आपको कैसे लगी, कमेंट करके जरूर बताएं, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद,